ctet hindi pedagogy. तो सभी लोग जल्दी से आ जाएं। गुड आफ्टरनून सभी लोग, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। पहला प्रश्न है, श्याम अपनी मातृभाषा संताली बहुत अच्छे से पढ़ लेता है और उसने बहुत अच्छी तरह से फ्रेंच भाषा सीख ली है। वह अब फ्रेंच भाषा में भी पढ़ लेता है। इसे क्या कहते हैं? सीटेट एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, सभी लोग ध्यान से देखें कि इस प्रकार पेडागॉजी सॉल्व की जाती है। जैसे श्याम अपनी मातृभाषा संथाली बहुत अच्छे से पढ़ लेता है। श्याम की मातृभाषा कौन सी है? संथाली। और उसने बहुत अच्छी तरह से फ्रेंच भाषा सीख ली है। वह अब फ्रेंच भाषा में भी पढ़ लेता है। इसे क्या कहते हैं? कौशल का अंतरण, पठन अंतरण, अधिगम अंतरण, पठन युक्ति। क्या कहते हैं इसे? तो इसका आंसर बताएं आप लोग, क्या हो सकता है? आप लोगों को कौन सा लग रहा है इसका? कौशल का अंतरण, पठन अंतरण, अधिगम अंतरण, पठन युक्ति। इस प्रकार को जैसे पे कुछ लोग अपनी मातृभाषा के माध्यम से या दूसरी भाषा को सीखते हैं, उसे कहते हैं कौशल का अंतरण। अगला प्रश्न है, भाषा में सहजता से क्या तात्पर्य है? भाषा में सहजता से क्या तात्पर्य है? वाचन में मनुष्य की स्वैच्छिक प्रकृति, भाषा बोलना शुरू करने के समय बच्चों द्वारा महसूस की गई समस्याएं, भाषा बोलने की मनुष्यों की स्वाभाविक क्षमता, भाषा बोलने से पहले मनुष्यों का सोच विचार करना। भाषा में सहजता किसे कहते हैं, इसे बताएं। तो आप लोग जल्दी से बताएं इसका, आप लोगों को कौन सा इसका ऑप्शन सही लग रहा है? भाषा में सहजता से क्या तात्पर्य है? भाषा में सहजता से क्या तात्पर्य है? वाचन में मनुष्य की स्वैच्छिक प्रकृति, भाषा बोलने शुरू करने के समय बच्चों द्वारा महसूस की गई समस्या, भाषा बोलने की मनुष्यों की स्वाभाविक क्षमता, भाषा बोलने से पहले मनुष्यों का सोच विचार करना। भाषा बोलना शुरू करने के समय बच्चों द्वारा महसूस की गई समस्या ही भाषा में सहजता से तात्पर्य या ताल्लुक रखती हैं।
अगला प्रश्न है, कक्षा छः की अध्यापिका अपनी कक्षा के विद्यार्थियों को पाँच पाँच के समूह में बांटती है और तीन महीने तक साथ साथ काम करने के लिए कार्य देती है। इस कार्य में उन्हें भिन्न भिन्न विषयों पर बहुत से लोगों के विचार, आंकड़ों का संग्रह करना है। बाद में एक रिपोर्ट लिखकर उसे कक्षा में प्रस्तुत करना है। इस गतिविधि को क्या कहते हैं? प्रदत्त कार्य, परियोजना कार्य, सत्र कार्य, पोर्टफोलियो आकलन। क्या कहते हैं इसे? कक्षा छः की अध्यापिका अपनी कक्षा के विद्यार्थियों को पाँच पाँच के समूह में बांटती है और तीन महीने तक साथ साथ काम करने के लिए कार्य देती है। इस कार्य में उन्हें भिन्न भिन्न विषयों पर बहुत से लोगों के विचार, आंकड़ों का संग्रह करना है। बाद में एक रिपोर्ट लिखकर उसे कक्षा में प्रस्तुत करना है। इस गतिविधि को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो आकलन कहते हैं। अगला प्रश्न, सामग्रियों द्वारा दिए गए निवेश अवसर किस प्रकार ग्राह्य हो सकते हैं? सामग्रियों द्वारा दिए गए निवेश अवसर किस प्रकार ग्रहण हो सकते हैं, ग्रहण हो सकते हैं? शिक्षार्थी द्वारा ड्रिल के माध्यम से व्याकरणिक पहलुओं का अभ्यास करना। शिक्षार्थी उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए समझ के साथ संदर्भ में भाषा का प्रयोग करते हैं। शिक्षार्थी अर्थ समझते हैं और भाषा का पुनरुत्पादन करते हैं। शिक्षार्थी पाठ्य सामग्री कंठस्थ करते हैं और बाद में प्रयोग करते हैं। कंठस्थ करना यहाँ से गलत हो गया। व्याकरण पहलुओं का अभ्यास करना ड्रिल के माध्यम से यहाँ से गलत हो गया। शिक्षार्थी उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए समझ के साथ संदर्भ भाषा का प्रयोग करते हैं। बी इसका राइट आंसर है।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी टॉप डाउन श्रवण प्रक्रियाएं हैं और कौन सी बॉटम अप प्रक्रियाएं हैं? टॉप डाउन श्रवण और बॉटम डाउन प्रक्रियाएं कौन सी हैं? जैसे मुख्य बिंदु को जानने के लिए, मुख्य बिंदु को जानने के लिए अनुमान लगाने, निष्कर्ष निकालने, सारांशीकरण करने के लिए सुनना। विशिष्ट बारीकियों जैसे ध्वनि, शब्द और खंड आदि के लिए सुनना। ए टॉप अप प्रक्रिया है, बी टॉप डाउन प्रक्रिया है। अगला प्रश्न है, अश्विनी अश्विनी किसी पाठ्य सामग्री में से और दूसरों द्वारा बोली गई किसी भी बात में से कुछ शब्दों की पहचान कर लेता है, परंतु इन शब्दों का प्रयोग स्वयं नहीं कर पाता है। इन शब्दों को किस श्रेणी में रखेंगे? अश्विनी किसी पाठ्य सामग्री में से और दूसरों द्वारा बोली गई किसी भी किसी भी बात में से कुछ शब्दों की पहचान कर लेता है, परंतु इन शब्दों का प्रयोग स्वयं नहीं कर पाता है। इन शब्दों को किस श्रेणी में रखेंगे? सक्रिय संपदा, सक्रिय शब्द संपदा में रखेंगे। अगला प्रश्न है, जीवा नई व्याकरणिक अवधारणाएं जैसे कि जा रहा था, जा रहे थे, सीखते समय पहले से सीखी हुई अवधारणाओं जैसे कि जा रहा, जा रहे से संबंध जोड़ता है, इस युक्ति को क्या कहते हैं? संज्ञानात्मक एवं परासंज्ञानात्मक दोनों ही हो सकते हैं। अगला प्रश्न, नीचे दी गई गतिविधि पर ध्यान दें। शिक्षार्थियों शिक्षार्थियों को समाचार पत्र से मौसम की रिपोर्ट पढ़ने के पढ़ने के लिए कहा गया और शहरों के मौसम को एक सप्ताह या उस दिन विशेष के मौसम का विश्लेषण करने के लिए कहा गया। शिक्षार्थी समूची कक्षा में प्रस्तुत करने के लिए समूह में कार्य करते हैं और विश्लेषण करते हैं। इस कार्य में भाषा अधिगम की कौन सी युक्ति शामिल है?
अध्ययन संलग्नता विमर्श इस्तेमाल भाषा, प्रस्तुति अभ्यास परिणाम भाषा, कार्य आधारित भाषा अधिगम, प्रयोग में भाषा पद्धति। कौन सी है इसमें? जैसे शिक्षार्थियों को समाचार पत्र से मौसम की रिपोर्ट पढ़ने के लिए कहा गया और शहरों के मौसम को एक सप्ताह या उस दिन विशेष के मौसम का विश्लेषण करने के लिए कहा गया। शिक्षार्थी समूची कक्षा में प्रस्तुत करने के लिए कक्षा में कार्य करते हैं और विश्लेषण करते हैं। इस कक्ष, इस कार्य में भाषा अधिगम की कौन सी युक्ति शामिल है? इसको कहते हैं कार्य आधारित भाषा अधिगम। अगला प्रश्न, भारती नामक अध्यापिका कक्षा आठ के शिक्षार्थियों की गलतियों को नोट करती जाती है और सप्ताह में एक बार शिक्षार्थियों से इन पर चर्चा करती है और गलतियों पर उनका ध्यान आकर्षित करती है और यह भी बताती है कि ये गलतियाँ कैसे हुई होंगी। यह शिक्षार्थियों को अपनी गलतियों पर चिंतन मनन करने के लिए भी कहती है। यह क्या कर रही है? त्रुटि विश्लेषण कर रही है, प्रतिपुष्टि देना कर रही है, व्याकरण के नियम बताना या व्याकरण सीखना। ये कर रही है कि प्रतिपुष्टि देना, इसको क्या कहती हैं? प्रतिपुष्टि देना, कि आप इसको सही करिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कार्य लेखन के किस प्रकार के अंतर्गत आएगा? कल्पना करें कि कहानी में आप एक पात्र हैं, अपनी भावना बताने के लिए अपने मित्र को पत्र लिखें। इसको एक्स्ट्रा पॉजिटिव लेखन कहते हैं, रचनात्मक लेखन कहते हैं, तर्क संबंधी लेखन कहते हैं, वर्णात्मक वर्णनात्मक लेखन कहते हैं। निम्नलिखित कार्य लेखन के किस प्रकार के अंतर्गत आएगा? कल्पना करें कि कहानी में आप एक पात्र हैं, अपनी भावना बताने के लिए मित्र को पत्र लिखें। इसको कहते हैं एक्स्ट्रा पॉजिटिव लेखन। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किसके अध्ययन की अनुशंसा करती है? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किसके अध्ययन की अनुशंसा करती है?
अंग्रेजी और विदेशी भाषाएं, मातृभाषा और हिंदी और संस्कृत, संस्कृत तमिल शास्त्रीय भाषाएं, हिंदी, अंग्रेजी और उर्दू ये भी नहीं। मातृभाषा दूसरी भारतीय भाषाएं, संस्कृत विदेशी भाषाएं, शास्त्रीय भाषाएं ये भी नहीं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किसका अध्ययन करती है? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 घर की भाषा हो, मातृभाषा हो, दूसरी भारतीय भाषाएं, विदेशी भाषाएं, शास्त्रीय भाषाएं, ऐसी भाषाओं का उल्लेख करती है। पाठ्य सामग्री की प्रमाणिकता क्या है? पाठ्य सामग्री की प्रमाणिकता क्या है? पाठ्य पुस्तक के लेखकों द्वारा विकसित पाठ्य सामग्री, किसी संदर्भ तथा प्राकृतिक भाषा प्रयोग से उपजी पाठ्य सामग्री, अधिकारी द्वारा दी गई आदेशात्मक सामग्री, पाठ्य पुस्तक की समूची पाठ्य सामग्री और वृत्तांत। पाठ्य सामग्री की प्रमाणिकता क्या होती है बताएं जल्दी से सभी लोग। किसी संदर्भ तथा प्राकृतिक भाषा प्रयोग से उपजी पाठ्य सामग्री या फिर पाठ्य पुस्तक के लेखकों द्वारा विकसित पाठ्य सामग्री, अधिकारियों द्वारा दी गई आदेशात्मक सामग्री, पाठ्य पुस्तक की समूची पाठ्य सामग्री और वृत्तांत। तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि पाठ्य सामग्री की प्रमाणिकता क्या होती है। तो प्रमाणिकता है कि पाठ्यपुस्तक की समूची पाठ्य सामग्री और वृत्तांत। अगला प्रश्न है, कौन सी गतिविधि पोर्टफोलियो, कौन सी गतिविधि पोर्टफोलियो आकलन से संबंधित है? अध्यापक शिक्षार्थियों के अधिगम के प्रत्येक चरण के बारे में टिप्पणी लिखते और उसका रिकॉर्ड रखते हैं। अध्यापक शिक्षार्थी के प्रत्येक कार्य का रिकॉर्ड रखते हैं जिससे कि हर गतिविधि के लिए अंक दिए जा सकें। अध्यापक अभिभावकों को प्रश्न पृष्ठ पोषण देने के लिए रिपोर्ट कार्ड में अपने विचार लिखते हैं। कक्षा में शिक्षार्थी द्वारा दी जाने वाली सभी गतिविधियों का रिकॉर्ड रखना यह पोर्टफोलियो का काम है कि कक्षा में शिक्षार्थी द्वारा दी जाने वाली सभी गतिविधियों का रिकॉर्ड रखना चाहिए। ये पोर्टफोलियो का आकलन होता है।
अगला प्रश्न है, एक अध्यापक कक्षा आठ के विद्यार्थियों को दस वाक्यों का एक अनुच्छेद पढ़कर सुनाती सुनाती है और उन्हें ध्यान से सुनने के लिए कहती है। शिक्षार्थियों से कहा जाता है कि वे श्रवण के आधार पर इस अनुच्छेद को पुनः लिखें। अनुच्छेद में आए शब्दों और वाक्यों को उसी तरह से लिखने की जरूरत नहीं है, उन्हें अनुच्छेद के अर्थ को ध्यान में रखना है। इस गतिविधि को क्या कहते हैं? पारस्परिक श्रुतलेख, वाक्य द्वारा श्रुतलेख, व्याकरण अनुवाद श्रुतलेख, अनुच्छेद श्रुतलेख। इसको कहते हैं पारस्परिक श्रुतलेख। अगला प्रश्न है, एक अनुच्छेद में से हर पंक्ति में छठे या सातवें शब्द के बाद एक शब्द या वाक्यांश हटा दिया दिया जाता है, फिर उसे पूरा करने के लिए कहा जाता है। इस परीक्षण को क्या कहते हैं? रिक्त स्थान की स्थानों की पूर्ति, व्याकरण रिक्त कार्य, क्लोज परीक्षण, अनुच्छेद को पूरा करना। इसको कहते हैं क्लोज परीक्षण। अगला प्रश्न, प्रथम भाषा अर्जन के लिए कौन सा सही है? प्रथम भाषा अर्जन के लिए कौन सा सही है? यह प्राकृतिक रूप से अर्जित की जाती है, इसके लिए प्रशिक्षण की आवश्यकता है, भाषा के लिए प्रशिक्षण की आवश्यकता है, या फिर औपचारिक निर्देश की आवश्यकता है, बच्चे के सचेत प्रयास के द्वारा या प्रयासों के पश्चात अर्जित होती है। प्रथम भाषा अर्जन यह प्राकृतिक रूप से अर्जित की जाती है भाषा। निकटस्थ विकास का क्षेत्र शब्दावली किससे संबंधित है? निकटस्थ विकास का क्षेत्र शब्दावली किससे संबंधित है? सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, व्यवहारवादी उपागम, मनोविश्लेषण सिद्धांत। निकटस्थ विकास का क्षेत्र शब्दावली किससे संबंधित है? सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत। अगला प्रश्न है, निपुण भारत निपुण भारत अभियान का उद्देश्य है कि बच्चे पठन तथा लेखन में निपुणता अवश्य प्राप्त कर लें जब बच्चे विद्यालय में प्रवेश करें, कक्षा तीन में पहुंच जाएं, कक्षा छः में प्रवेश करें, कक्षा आठ में पहुंच जाएं।
निपुण भारत अभियान का उद्देश्य है कि बच्चे पठन तथा लेखन में निपुणता आवश्यक प्राप्त कर लें जब बच्चे विद्यालय में प्रवेश करें। अगला प्रश्न है, भाषा में ध्वनि की सबसे छोटी स्वनिम इकाई है कौन सी? स्वनिम। शिशु, जब शिशु दो तीन महीनों की आयु में स्वर ध्वनियों को बोलने में सक्षम हो जाते हैं, उस अवस्था को क्या कहते हैं? उसको बबलाना, किलकिलाना, एक शब्दीय बदबदाना या रूप विधान माफम। जब शिशु दो तीन महीनों की आयु में स्वर ध्वनियों को बोलने में सक्षम हो जाते हैं, उसको कहते हैं बबलाना। कबीर छह भिन्न भाषाओं में प्रवाह के साथ बोलता है। यह भाषाई योग्यता उसे बहुभाषी बनाती है। पियाजे के अनुसार बच्चे के समग्र बौद्धिक विकास के भाषा की कोई भी भूमिका नहीं है। भाषा सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। भाषा मात्र एक पहलू है, भाषा विकास का अंग नहीं है। तो पियाजे के अनुसार बच्चे के समग्र बौद्धिक विकास के लिए भाषा सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। अगला प्रश्न है, चॉम्स्की की पारिभाषिक शब्दावली सहजता योग्यता को किस रूप में समझा जा सकता है? चॉम्स्की की पारिभाषिक शब्दावली सहजता योग्यता को किस रूप में समझा जा सकता है? भाषा अर्जन उपकरण। अगला प्रश्न, प्रथम भाषा अर्जन क्या है? प्रथम भाषा अर्जन क्या है? शिक्षार्थी के सचेत प्रयास से विद्यालय की प्रमुख गतिविधि प्रशिक्षण के द्वारा होती है, प्राकृतिक प्रक्रिया है। भाषा अर्जन क्या है? भाषा अर्जन एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। अगला प्रश्न है, ऐसा कक्षा जहां बच्चे अपनी मातृभाषा से शुरुआत करते हैं तथा उसके बाद उन्हें अतिरिक्त भाषाओं का शिक्षण दिया जाता है, वह क्या कहलाता? उसको कहते हैं द्विभाषी कक्षा।
किसी एक विचार को औपचारिक तरीके से संप्रेषित किया जाता है, फिर उसी विचार को अनौपचारिक तरीके से संप्रेषित किया जाता है। एक भाषिक वक्ता इस गतिविधि को या इस स्थिति को क्या कहेंगे? समाज भाषा विज्ञान। नोम चॉम्स्की समर्थन करते हैं कि बच्चे द्रुत गति से भाषा अर्जित करते हैं। सभी संस्कृतियों में भाषा अधिगम का प्रतिरूप अधिकांशतः एक जैसा है। भाषा का विकास अधिकांश बच्चों में समान आयु के आसपास होता है। भाषा केवल सीखी जाती है, अर्जित नहीं की जाती है। बच्चे द्रुत गति से भाषा अर्जित करते हैं, चॉम्स्की मानते थे। अगला प्रश्न है, नोम चॉम्स्की का के सिद्धांत के अनुसार हम सभी इस सहजात समझ के साथ जन्म लेते हैं कि भाषा कैसे कार्य करती है। सांकेतिक भाषा, सार्वभौमिक व्याकरण, बुनियादी शिक्षा, व्यावहारिक शिक्षा। चॉम्स्की के अनुसार सार्वभौमिक व्याकरण से भाषा जन्म लेती है। अगला प्रश्न है, बहुभाषिक शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें शिक्षार्थी विद्यालय में अतिरिक्त भाषा सीखने से पहले शुरुआत करते हैं, किससे? अपनी मातृभाषा से। अगला प्रश्न, द्वितीय भाषा के शिक्षण शास्त्रीय अभ्यास में के द्वारा संरचना को बेहतर तरीके से आत्मसात किया जाता है। सामान्यतः प्रयोग होने वाले वाक्य विन्यासों के अभ्यास तथा पुनरावृत्ति द्वारा रोचक विषय सामग्री के साथ के साथ अर्थपूर्ण अंतक्रिया, भाषा के अर्थपूर्ण अंतरण, अवलोकन तथा सहायता।